sling यूज़ करने से हाथों की मूवमेंट और उससे होने वाले नुकसान को रोका जा सकता है। sling दो प्रकार की होती है, आर्म sling और एलिवेशन sling, और दोनों को त्रिकोण आकार की बैंडेज से बनाया जा सकता है। इन दोनों sling का मुख्य अंतर यह है कि आर्म sling में हाथ को अनुप्रस्थ रखा जाता है और थोड़ा ऊंचा बांधा जाता है। इससे मरीज़ की बाजुओं, कलाइयों, कोहनी और पसलियों की चोट को आराम रहता है। एलिवेशन sling में उंगलियां कंधे को छुए इस तरह से खड़ा बांधा जाता है। इससे हाथ को सहारा मिलता है। हाथ या हथेली में से खून का प्रवाह रोका जा सकता है और सूजन पर नियंत्रण पाया जा सकता है। आर्म sling बनाने के लिए घायल व्यक्ति को अपना हाथ पकड़े रहने को अनुरोध करें। अब त्रिकोण बैंडेज को बहुत ही धैर्य से हाथ के नीचे से सरका दे और कंधे पर रख दे और दूसरे छोर को नीचे की ओर खुला छोड़ दे। कंधे पे रखे छोर को गले के पीछे से सरका कर दूसरे कंधे तक ला दीजिए और नीचे वाले छोर को ऊपर वाले छोर से जोड़ दे। हाँ जी, बिल्कुल इस तरह से संभाल कर। अब बस एक साधारण गांठ लगानी है और गांठ के छोर को नीचे की ओर दबा दें। अब ये सुनिश्चित कर लें कि कोहनी से छोटी उंगली तक सहारा बना रहे। कोहनी वाले छोर पर एक और गांठ बना दे और सुनिश्चित कर लें कि पूरी कोहनी उसमें समा जाए। एलिवेशन sling बनाते वक्त मरीज को हाथ ऊपर धरे रखने के लिए विनती कीजिए और सुनिश्चित कर लें कि हाथ की उंगलियां दूसरे कंधे को छू रही हो। त्रिकोण बैंडेज के एक छोर को कंधे पे रख दे। अब पूरे हाथ को कपड़े से ढक दे और हाथ को कपड़े में लपेट लें और खुले छोर को पीठ पीछे से सरकाकर कंधे पर फिर बांध दें। खुले छोर को नीचे की ओर दबा दें। कोहनी वाले खुले छोर पर फिर एक बार गांठ बना दें। पूरी कोहनी का भाग इसमें समा जाना चाहिए। रक्त संचार की जांच करने के लिए उंगली को पाँच सेकंड दबाए रखें। दबाव छोड़ने पर उंगली का रंग फिर सामान्य हो जाएगा और अगर ना हो तो sling का तनाव थोड़ा कम करना पड़ेगा। रक्त संचार की जांच हर 10 मिनट पर करें। तो याद रखें, sling दो प्रकार की होती है और कौन सी sling कब इस्तेमाल करनी है ये सुनिश्चित कर लें।
It.